दोस्तों welcome back to polytechnic chemical guru. In this video we are going to know about the 25 most important question from the fluid mechanics. जी हाँ दोस्तों, आज के इस वीडियो के अंदर हम सभी 25 most important question fluid mechanics के पढ़ने वाले हैं, जो कि अगले पाँच साल के पेपर में पूछे गए हैं। दोस्तों, मैं अगले पाँच साल का पेपर एनालिसिस करके सारे पेपर को देख के तब ये वीडियो बनाने जा रहा हूँ, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट question है आप सभी के। तो दोस्तों, इस वीडियो लेक्चर को स्किप मत करिएगा, जितना question मैं बता रहा हूँ हूबहू यही question आप सभी के पेपर में देखने को मिलेगा। तो एक एक question को आप अपनी पेन और कॉपी लेकर नोट कर लीजिए। दोस्तों, चैप्टर फर्स्ट, मैं यहाँ पे आप सभी को चैप्टर वाइज सारे इंपॉर्टेंट question बताने वाला हूँ। मतलब फर्स्ट चैप्टर से हमारे कौन-कौन से इंपॉर्टेंट question आएँगे देख लीजिए। सबसे पहला question आता है दोस्तों, डिफाइन फ्लूइड प्रॉपर्टीज़। फ्लूइड की प्रॉपर्टी कौन-कौन सी होती है। दोस्तों, मैं आप सभी को यहाँ पे कुछ बेसिक आइडिया दे दूंगा, उसके बाद आप सभी को क्या करना है, उसकी डिफिनेशन अपने आप से लिखनी है। अगर आप सभी मुझे कमेंट करके बताएंगे कि सर मुझे इसका आंसर बता दीजिए, तो मैं एक वीडियो लेक्चर आप सभी को इस question का आंसर का भी प्रोवाइड करा दूंगा। तो चलते हैं अपने question की तरफ। पहला question क्या आता है दोस्तों, define fluid properties. Fluid property कौन कौन सी होती है दोस्तों, हमारी मास डेंसिटी होती है, वेट डेंसिटी होती है, वेपर प्रेशर होता है, विस्कोसिटी होती है, सरफेस टेंशन होता है। ये सब क्या है दोस्तों, फ्लूइड प्रॉपर्टीज़ हैं। तो पहला question हो गया। अगर फ्लूइड प्रॉपर्टीज़ पूछेगा तो ये सब लिखकर mass density, weight density, vapour pressure, viscosity, surface tension लिखकर इसकी डिफिनेशन लिख दीजिएगा, आप सभी को फुल मार्क्स मिलेंगे आपके पेपर में। दोस्तों question नंबर सेकंड आता है manometer. What type of manometer. Manometer कितने प्रकार के होते हैं आप सभी को पता होना चाहिए, मैनोमीटर कितने प्रकार के होते हैं। और मैंने सारे मैनोमीटर के ऊपर एक वीडियो लेक्चर भी आप सभी को प्रोवाइड कर दिया है। अगर आप मेरी उस वीडियो लेक्चर को नहीं देखे हैं तो आप जाके वहां से देख सकते हैं, लिंक आप सभी को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दिया हूँ मैं। पहला question, दूसरा question क्या है, what kind of manometer. Manometer कितने प्रकार के हो, दो, कितने प्रकार के होते हैं दोस्तों, यूट्यूब मैनोमीटर होते हैं, जो अपने सिलेबस में है मैं सिर्फ उसी के बारे में बताने जा रहा हूँ, क्योंकि मैनोमीटर बहुत ही ज़्यादा प्रकार के होते हैं, बहुत सारे टाइप प्रकार के होते हैं। दूसरा मैनोमीटर हमारा इंक्लाइन मैनोमीटर होता है और तीसरा मैनोमीटर हमारा डिफरेंशियल टाइप मैनोमीटर होता है। ये आप सभी को देखने को मिल रहा है। तो ये तीनों मैनोमीटर लिखकर इसके वर्किंग को, डायग्राम को, कंस्ट्रक्शन को, एडवांटेज प्लस डिसएडवांटेज को लिख दीजिएगा, आप सभी को 100% आपके फुल मार्क्स मिल जाएंगे। तो दोस्तों इसमें आप सभी का एक question और बन सकता है, सिर्फ और सिर्फ ये पूछ सकता है what is U tube manometer. ठीक है दोस्तों, यूट्यूब मैनोमीटर क्या होता है, with describe the with working and diagram. अपने मतलब डिस्क्राइब करिए उसके वर्किंग और डायग्राम के साथ में।
question number third बनेगा। Question number third first chapter से question नंबर थर्ड कौन से आ सकते हैं? टाइप ऑफ फ्लूइड्स, फ्लूइड्स कितने प्रकार के होते हैं? जो तरल होता है हमारा कितने प्रकार का होता है दोस्तों? आइडियल और रियल फ्लूइड होता है, ठीक है दोस्तों, आइडियल फ्लूइड और रियल फ्लूइड। उसके बाद कंप्रेसिबल फ्लूइड होता है और इनकम्प्रेसिबल फ्लूइड होता है, न्यूटनियन और नॉन न्यूटनियन फ्लूइड। तो अगर दोस्तों आप सभी कहेंगे कि इसका आंसर भी मुझे प्रोवाइड कर दीजिए, मैं हिंदी प्लस इंग्लिश दोनों में आंसर प्रोवाइड कर दूंगा। पहले आप सभी इन सारे question को अच्छे से नोट कर लीजिए। तो जो चैप्टर फर्स्ट है अगर उससे question नंबर थर्ड बनेगा तो क्या होगा? टाइप ऑफ फ्लूइड, कितने प्रकार के फ्लूइड होते हैं उनको डिस्क्राइब करिए। दोस्तों अब चलते हैं चैप्टर सेकंड की तरफ। चैप्टर सेकंड में हमारे कौन-कौन से question पूछे जा सकते हैं इसको जान लेते हैं। सबसे पहला question आएगा what type of flow of fluid, कितने प्रकार के फ्लो होते हैं फ्लूइड्स के। जो हमारे फ्लूइड्स होते हैं मतलब तरल होते हैं, उनके कितने प्रकार के फ्लो होते हैं। तो इसमें हम देख लेते हैं रोटेशनल और इरोटेशनल फ्लो होता है, लेमिनार और टर्बुलेंट फ्लो होता है, स्टडी एंड अनस्टडी फ्लो होता है, और दोस्तों आप सभी का uniform and non uniform flow होगा, और एक तो कंप्रेसिबल और इनकम्प्रेसिबल फ्लो होगा। मतलब पांच प्रकार के फ्लो आप सभी को यहाँ पे देखने को मिल रहा है। <coughs> सॉरी दोस्तों, आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, इसका स्क्रीनशॉट लेकर इसके सारे question के आंसर, मतलब स्टडी फ्लो क्या होता है, अनस्टडी फ्लो क्या होता है, आप इसको अच्छे से लिख लीजिएगा। तो दोस्तों चैप्टर सेकंड से question नंबर फाइव जो आ गया है हमारा वो कौन सा होता है? इक्वेशन ऑफ कॉन्टिन्यूटी। कॉन्टिन्यूटी की इक्वेशन क्या हो सकती है। फिर चा-, question नंबर सिक्स पूछेगा what is Bernoulli equation, Bernoulli का प्रमेय बताइए। उसके बाद आपका question नंबर सेवन क्या होगा? रेनॉल्ड एक्सपेरिमेंट। रेनॉल्ड का एक्सपेरिमेंट क्या था दोस्तों? रेनॉल्ड का एक्सपेरिमेंट मैं आप सभी को बता दे रहा हूँ, बेसिक आइडिया दे दूंगा। रेनॉल्ड एक्सपेरिमेंट में हम लोग टाइप ऑफ फ्लो जानते हैं। टाइप ऑफ फ्लो क्या होता है दोस्तों? हमारा ये दो प्रकार के फ्लो को बताने का काम करता है रेनॉल्ड एक्सपेरिमेंट। अगर हमारा लेमिनार फ्लो है या फिर टर्बुलेंट फ्लो है, तो अगर हमें जानना है ये किस प्रकार का फ्लो है तो हम क्या करेंगे, रेनॉल्ड एक्सपेरिमेंट का यूज़ करेंगे। तो दोस्तों question नंबर एट आता है चैप्टर नंबर सेकंड से। question नंबर एट क्या है? What is Huygens Postulate equation. Huygens Postulate की इक्वेशन क्या है? question नंबर एट है। इसमें आप सभी का डेरिवेशन मोस्ट इंपॉर्टेंट question है, ये आप सभी का पूछा जा सकता है। question नंबर नाइन दोस्तों, ये 100% पूछा जाएगा आपके पेपर में, 100% ये question पूछा जाएगा। What is venturi meter, orifice meter, rotameter. 100% दोस्तों ये question पूछा जाएगा। Construction principle, working with diagram, ये चार चीज़ों के साथ आप सभी का ये question पूछा जाएगा और आप सभी को एडवांटेज प्लस डिसएडवांटेज अपने मन से लिखना होगा, जिससे कि आप सभी को फुल मार्क्स मिल सके। उसके बाद आप सभी का question नंबर टेन आता है चैप्टर नंबर सेकंड से, what is pitot tube and nozzle meter.
दोस्तों अब हम चैप्टर नंबर थ्री की तरफ बढ़ते हैं। चैप्टर नंबर थ्री क्या है हम सभी का, पाइप फिटिंग एंड वॉल्व। तो इस चैप्टर को बताने से पहले मैं आप सभी को एक ऐप के बारे में बताना चाहूँगा। दोस्तों मैं आज आप सभी को एक ऐप के बारे में बताने जा रहा हूँ। उस ऐप का नाम DealShare ऐप है। दोस्तों इस ऐप के अंदर आप सभी को अप टू 80% तक डिस्काउंट मिलता है और इस ऐप की लिंक मैं आप सभी को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दिया हूँ। अगर आप मेरी लिंक से जाकर इस ऐप को डाउनलोड करते हैं तो आपको ट्वेंटी फाइव रुपीज़ की अर्निंग होगी और आप जितने लोग को मेरी लिंक को शेयर करेंगे, उनको डाउनलोड करने के लिए कहेंगे, उतनी बार आप सभी को ट्वेंटी फाइव रुपीज़ की अर्निंग होगी। उस अर्निंग से आप यहाँ पे अपने प्रोडक्ट को बहुत ही सस्ते दामों में ख़रीद सकते हैं। दोस्तों ये जो आपकी मनी अर्निंग होगी इस ऐप के अंदर ही रहेगी, जिससे कि आप किसी भी प्रोडक्ट को बहुत ही आसानी से ईजिली खरीद सकते हैं, बहुत ही सस्ते दामों में। तो देखते हैं दोस्तों chapter number three pipe fitting and valve का इंपॉर्टेंट question कौन कौन सा होगा। सबसे पहला आता है स्टैंडर्ड साइज ऑफ पाइप। तो किसी भी पाइप की जो स्टैंडर्ड साइज होती है वो कितनी होनी चाहिए, और wall thickness, wall thickness, schedule number, B W G number और जॉइंट एंड फिटिंग ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन आप एक बार से पढ़ के जरूर जाइएगा। गेट वॉल्व, जितने प्रकार के वॉल्व आप सभी को यहाँ स्क्रीन में देखने को मिल रहे हैं दोस्तों, कॉपी में नोट कर लीजिए, 100% यही question आपको देखने को मिलेगा आपके पेपर में। Gate valve, globe valve, ball valve, needle valve, non return valve, butterfly valve, diaphragm valve. तो दोस्तों किन्हीं दो वाल्व को दे देगा और कहेगा कि इनका वर्णन कीजिए विथ डायग्राम, डायग्राम के साथ, और 5 नंबर में ये question पूछे जाते हैं। तो चलते हैं दोस्तों अपने चैप्टर नंबर 4 की तरफ। के मोस्ट इंपॉर्टेंट question देख लेते हैं। इसमें फर्स्ट question जो आपका आता है, what is centrifugal pump with working of centrifugal, मतलब सेंट्रीफ्यूगल पंप क्या होते हैं और इनके वर्किंग क्या होती हैं, इनके बारे में बताइए। मोस्ट इंपॉर्टेंट question है। What is characteristic curve, दोस्तों इसमें जो आपका सेकंड question आएगा क्या होगा, what is characteristic curve आएगा। उसके बाद क्या है, what is priming and why do we need of priming, priming क्या होती है और प्राइमिंग की ज़रूरत क्यों पड़ती है। 100% दोस्तों ये सारे question आप सभी के पूछे जाएंगे, क्योंकि ये पास्ट ईयर question पूछे जा चुके हैं, तो अब भी इनकी पूछे जाने की चांसेस बहुत ही ज़्यादा अधिक है। अब क्या आता है दोस्तों, what is cavitation. Cavitation क्या होता है दोस्तों, कैविएशन के बारे में जानना आप सभी को बहुत ही ज़रूरी है। अगर आप सभी मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बोलते हैं कि सर मुझे कैविएशन के ऊपर वीडियो बना दीजिए, तो मैं आप सभी को वीडियो प्रोवाइड कर दूंगा। अगर आप ये भी कहते हैं कि सर जितने question आप बताए हैं उनके मुझे इंग्लिश और हिंदी में आंसर प्रोवाइड करा दीजिए, तो मैं उसकी भी आप सभी को आंसर की प्रोवाइड करा दूंगा। बस आप सभी को बस इतना काम करना है कि अगर आपने अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑल पर प्रेस कर दीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ अपने कॉलेज ग्रुप में इस वीडियो लेक्चर को जरूर से शेयर करिएगा। अब आता है दोस्तों question number 16। Question number 16 क्या है, what is reciprocating pump. What is reciprocating pump क्या है दोस्तों, रेसिप्रोकेटिंग पंप क्या होगा उसके बारे में बताइए।
With working and diagram. दोस्तों इसका वर्किंग और डायग्राम बहुत ही ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट है रेसिप्रोकेटिंग पंप का। तो इसमें आप सभी का पिस्टन लगा होता है जो कि टू एंड फ्रो मोशन करता है। जब वो फॉरवर्ड मूव करेगा और टूवर्ड मूव करेगा तब वो सिलेंडर में लिक्विड भरता है, उसके बाद उसे डिलीवरी वाल तक पहुंचा देता है। तो यही सब है। अगर आप इसके ऊपर वीडियो मांगेंगे तो मैं आप सभी को एक एक वीडियो प्रोवाइड कर दूंगा। अब आता है दोस्तों आप सभी का question नंबर सेवनटीन, जो कि इस लेक्चर का लास्ट question है, what is gear and diaphragm pump. और इसी के साथ आप इसे भी पढ़ सकते हैं, mono pump and plunger pump. Most important question है दोस्तों, दो पंप के बारे में दे देगा, कहेगा describe the diaphragm and plunger pump. पाँच नंबर में question पूछे जाते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।